Hello friends, option form for preference of department and office CHSL examination 2019। तो दोस्तों यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो डेट आ गया है मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो इस ऑप्शन फॉर्म को भर लेंगे और भरने के बाद ही वहाँ पर आप लोगों को जहाँ बुलाया गया जितने तारीख को वहाँ पे आप लोगों को जाना है। तो यह किस प्रकार से भरना है इसको मैं एक एक करके बताता हूँ, क्योंकि बहुत सारे व्यूवर्स थे, बहुत सारे कैंडिडेट्स थे जो मुझे रिक्वेस्ट किए थे कि इस बारे में कुछ बताया जाए कि कैसे भरना है। तो इसी कारण से मैंने आप लोगों को यहाँ पे एक एक करके सारी चीज़ों को बता रहा हूँ। तो आप इसको शुरू से लास्ट तक जरूर से जरूर देखिए। और इसमें लास्ट में मैंने आप लोगों को जो Important Documents हैं उसके बारे में भी बताया हूँ, तो आप उन सारी चीज़ों को भी कैरी कर सकते हैं, तो वो भी आप लोग जरूर से जरूर देखिएगा। तो यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले किस प्रकार से इस ऑप्शन फॉर्म को भरते हैं, फिलअप करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, this is only a specimen to be sent with AC for data verification, not to be kept in dossier. तो दोस्तों ये जो है कि आपको डाटा वेरिफिकेशन के लिए ये आपको मांगा जाएगा, ये आपको देना ही है। इसको जो है डोजियर यानी कि एक फाइल के रूप में आपको नहीं रखना है, ये भी कहा गया है। और ये जो है उसको कैंडिडेट्स अपने से भर लेंगे ऑप्शन फॉर्म को, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय में ये आप लोगों को देना ही देना है। A signed print out of print out thereof to be kept in dossier. तो इसको फिर बाद में साइन हो जाने के बाद आप इसका एक प्रिंट आउट को भी रख सकते हैं, ये भी यहाँ पे कहा गया है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले है रोल नंबर। तो जितने भी कैंडिडेट जिसको बुलाया गया है वही अपना रोल नंबर को यहाँ फिल कर लेंगे और अपना जो नाम है उसको इस बॉक्स में यानी कि इस ब्लैंक स्पेस में भर सकते हैं। तो रोल नंबर और अपना नाम जो है वो आप लोग भर लेंगे। यहाँ पर पहले नंबर पर है lower division clerks J S A J P A preference code for ministry departments office. तो ये है एल डी सी के लिए जो प्रीफरेंस कोड है साथ में दिया गया है, और जो डिपार्टमेंट है, नाम है, मिनिस्ट्री है, वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो कोड आप देख सकते हैं यहाँ से इस प्रकार से है, और यहाँ भी कोड है, ये इस प्रकार का कोड दिया हुआ है। और नेम ऑफ डिपार्टमेंट ऑफिस दिया हुआ है, नेम ऑफ डिपार्टमेंट ऑफिस इधर भी दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप लोग एल जीरो वन में L zero two, L zero three ऐसे करके देख सकते हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स है, सेंट्रल पासपोर्ट ऑफिस है। इधर भी देखेंगे तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है, इंटेलिजेंस ब्यूरो है, ministry of Excel external affairs है। इस प्रकार के सारी चीज़ें दी हुई है। ये आपका ऑफिस है, डिपार्टमेंट है, तो इसको आप लोग देख सकते हैं। कोड भी आपका सारी चीज़ दिया हुआ है। और यहाँ पर टोटल जो है यहाँ पे 26 कोड दिए हुए हैं, एल ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव तक दिया गया है। और इसके अलावा में जो है यहाँ पर दूसरे नंबर पर postal assistant, sorting assistant, preference code for ministry department office. तो ये है पोस्टल असिस्टेंट के लिए, सॉर्टिंग असिस्टेंट जो है उसके लिए भी कोड यहाँ पे साथ में दिया हुआ जो कि ये पी ट्वेंटी सिक्स है। ये सब एल सीरीज वाले थे और यहाँ पे पी ट्वेंटी सिक्स है, यानी कि पी वाला आ गया है, तो टोटल पच्चीस और यहाँ पे एक छब्बीस, तो छब्बीस टोटल है यहाँ पे। और ये है department of post S P N ministry of communication का है ये पी ट्वेंटी सिक्स वाला कोड। तो यहाँ पे जो एक से लेकर छब्बीस तक बॉक्स दिए गए हैं, तो आपको इन्हीं बॉक्स में से ये जो कोड है वो सब फिल करना है। मान लेते हैं आपको पहले नंबर पर ये जो है वाइस प्रेसिडेंट सेक्रेटरिएट वाला पोस्ट को डालना है, तो आप एक नंबर पे ये यहाँ पे लिख देंगे एल टू फाइव, ये पहले नंबर पर आप लिखेंगे। उसी प्रकार से दूसरे नंबर पर आप लोगों को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया वाला पोस्ट चाहिए होगा, मिनिस्ट्री चाहिए होगा वहाँ पर, तो आप एल इलेवन को दूसरे नंबर पर, दूसरे नंबर पर आप यहाँ पे एल इलेवन करके डालेंगे। इस प्रकार से आपको जो मन करेगा, आपको अच्छा लगता है जो चीज़ में जाना, तो आप उसको इस प्रकार से एक एक करके सारी चीज़ को भर के ट्वेंटी सिक्स बॉक्स को फिल कर लेंगे, तो ये हो जाएगा। इसके बाद में आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना है आपका जो है, और अपना नाम लिखना है, साथ साथ आपका जिस दिन आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डे है उस दिन का डेट आप फिल कर लेंगे और इसको आराम से भरने के बाद साथ में ले जाना है आपको। तो आप इसको आसानी से इस प्रकार से भर सकते हैं। ये ऑप्शन फॉर्म है, आप यहाँ पे एक एक करके सारी चीज़ों को क्लियर पूर्वक डाल लेंगे और फिर जो है डॉक्यूमेंट जो क्या क्या लगेगा वो मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे आगे बताता हूँ। बात करते हैं SSC CHSL EXAMINATION 2019 का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाले जो Important Documents है जो वहाँ पर मांगे जा सकते हैं या फिर आप लोगों को साथ में ले जाना आवश्यक है। तो यहाँ पे एक एक करके सारी चीज़ों को मैं बताता हूँ, तो ये लास्ट तक जरूर से जरूर देखिएगा, यहाँ पे अच्छी चीज़ें बताई गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सबसे पहले है ये है हमारा रजिस्ट्रेशन, यानी कि जो आप फॉर्म फिलअप किए थे तो उस समय जब वो कंफर्मेशन पेज मिला था वो अगर आपके पास में है तो आप उसको भी ले जा सकते हैं। लेकिन ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, फिर भी आप इसको अपने साथ में कैरी कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन जो फिल फॉर्म किए थे उस समय कंफर्मेशन जो मिला था आयोग की ओर से, वो आप लोग अगर है तो ले जा सकते हैं साथ में। और अगला जो है वो एडमिट कार्ड से, तो यहाँ पे जो एग्ज़ाम में पहला एग्ज़ाम फिर दूसरा एग्ज़ाम जो लिखे थे वो अगर एडमिट कार्ड है तो आप वो लोग वो दोनों को भी कैरी कर सकते हैं। और इसके अलावा में जो अभी आपका एडमिट कार्ड जो जारी हुआ है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एडमिट कार्ड जो जारी हुआ है उसको तो आपको ले जाना ही आवश्यक है, आप इसको ले जाना ही आपको है। तो एडमिट कार्ड्स में आपको पहला एग्ज़ाम, दूसरा एग्ज़ाम और फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला जो एडमिट कार्ड है वो आप ले जा सकते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, अगर आप लोगों के पास में है तो आप उसको ज़रूर से ज़रूर कैरी कीजिए। अगला है यहाँ पर वैलिड आईडी प्लस फ़ोटोज़। तो यहाँ पे आप लोगों को वैलिड आईडी प्रूफ में आप आधार कार्ड, साथ साथ ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो, उसके अलावा में जो है वोटर कार्ड वो भी आप लोग ले जा सकते हैं आपका कंफर्मेशन के लिए ये आईडी, और साथ साथ फ़ोटोज़, फ़ोटोज़ आप तीन से चार कैरी कर सकते हैं, ये आप लोग ले जाएंगे अपने साथ में रखेंगे तीन से चार फ़ोटो, और साथ ही साथ वैलिड आईडी में आपके पास जो है आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या तो फिर वोटर कार्ड जो है वो आप लोग ले जाएंगे।
इसके बाद है Option Form, जो कि मैंने आप लोगों को थोड़ी देर पहले ही बताया। तो Option Form को पहले फिल कर लेना है किस प्रकार से, और उसका जो है पूरी तरीके से भर लेना है। भरने के बाद आप Option Form को भी साथ में ले जाएंगे, ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट में ही आ जाएगा आपका। इसके साथ है आपका ऑल एजुकेशनल सर्टिफिकेट। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं जिनको बुलाया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, वो अपने साथ साथ ऑल एजुकेशनल सर्टिफिकेट को ले जाएंगे, जो कि मैट्रिक, इंटर या तो फिर ग्रेजुएशन या तो फिर उससे भी ज़्यादा और अगर डाले हैं हाईएस्ट एजुकेशनल सर्टिफिकेट जो क्वालिफिकेशन डाले थे आप लोग, तो वहाँ तक के सर्टिफिकेट्स आप कैरी करेंगे, वो भी ओरिजिनल आप लोगों को ले जाना ही है। और इसके अलावा में आप ये जो है उस सबके फ़ोटोकॉपी कम से कम एक एक कॉपी जेरोक्स आप लोग ले जाएंगे साथ में। तो यहाँ पे एजुकेशनल सर्टिफिकेट में आपका मैट्रिकुलेशन, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन, उसके ऊपर क्या अगर हैं फिलअप किए हैं जब फॉर्म फिलअप करने टाइम पे, तो आप उस सारी चीज़ों को कैरी कर सकते हैं। साथ साथ कम से कम वन कॉपी सबके होने चाहिए। इसके बाद है आपका यहाँ पर कास्ट रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। यहाँ पर आप लोग अपना जो जाति प्रमाण पत्र है, साथ साथ में रेसिडेंशियल आवासीय प्रमाण पत्र, ये को आप लोग कैरी करना ही है, आप लोगों को ले जाना ही है। ये जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है और रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट जो होता है, जिनका जिनका बनता है वो लोग ले जाएंगे ज़रूर से ज़रूर। इसके अलावा मैं यहाँ पे अदर सर्टिफिकेट आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अदर सर्टिफिकेट में जो फिजिकली चैलेंज्ड कैंडिडेट्स हैं वे लोग अपना जो है सर्टिफिकेट को भी ले जाएंगे, उनको भी ये सब की ज़रूरत पड़ सकती है। तो जिसको जो ज़रूरी है वो सब सारी चीज़ें मैं लगभग बता दिया हूँ। उम्मीद करता हूँ कि ये सबसे आपके सारे काम बन जाएंगे। और जो है यहाँ पे अदर सर्टिफिकेट में फिजिकली चैलेंज जो स्टूडेंट है वे लोग भी उसको कैरी करेंगे। और उसके अलावा मैं आप लोगों को ये जो जितने सारे बताया गया है वो सब आप लोग ले जाएंगे। और जेरोक्स आप लोग साथ में ले जाना नहीं भूलना है आप लोगों को। तो यहाँ पर ये सब सारी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जो कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए मंगा जा सकता है, या तो फिर आप साथ में ले जा सकते हैं, आपको कोई परेशानी फिर नहीं होगी। तो ये और इसके अलावा अगर आप लोगों को लगता है कि और कुछ डॉक्यूमेंट्स है जो आप ले जा सकते हैं तो वो भी आप कैरी कर सकते हैं। तो यही था CHSL EXAMINATION 2019 का जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट था उसके बारे में मैंने आप लोगों को जानकारी बता दी है। तो आप ये सब सारी चीज़ों को ध्यान रखेंगे।